Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज का हमारा वीडियो लेक्चर होगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में हम पढ़ेंगे Fundamental Duties को। अगर आपने हमारे पिछले कुछ वीडियोस को फॉलो अप किया है तो आपने देखा होगा इससे पहले हमने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में आर्टिकल 21 पे एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने मल्टीपल केसेस को डील किया था और समझने की कोशिश करी थी कि क्यों आर्टिकल 21 हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी हमने रिसेंटली एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने बात करी थी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में प्रियम्बल की, और उस वीडियो लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि क्यों कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सिर्फ लॉ स्टूडेंट्स ही नहीं बल्कि हर एक सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हर एक सिटीजन ऑफ इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को रेफर करना चाहिए और उसको पढ़ना चाहिए और उसकी नॉलेज होनी चाहिए। और आज हम जिस टॉपिक को लेके आए हैं Fundamental Duties को, ये पर्टिकुलर टॉपिक तो एक ऐसा टॉपिक है जिसको पढ़ के ही आप समझ जाएंगे कि ये हर एक सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए है, ये हर एक सिटीजन ऑफ इंडिया पे इंपोज होता है और इसकी नॉलेज और इसका आइडिया हर एक सिटीजन को होना चाहिए। तो अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं, अगर आप लॉ बैकग्राउंड को बिलोंग करते हैं तो भी, और अगर आप एक नॉर्मल स्टूडेंट हैं या नॉर्मल सिटीजन हैं, अगर आप इस देश में रह रहे हैं और आप हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप इस वीडियो लेक्चर को आखिरी तक फॉलो अप करिएगा और आखिरी में आपका जो व्यूज़ है इस पर्टिकुलर टॉपिक पे या आपकी जो कमेंट्री होगी इस पर्टिकुलर टॉपिक पे वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो आज का हम ये वीडियो लेक्चर शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं किसको, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में आज हम पढ़ेंगे Fundamental Duties के बारे में। और हमारे इस वीडियो लेक्चर का पर्टिकुलर हाईलाइट क्या होगा, सबसे पहले हम देखेंगे Fundamental Duties के बैकग्राउंड को, उसको समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे Fundamental Duties है कौन-कौन सी और उनको एक तरीके से हम एनालाइज करेंगे। और उसके साथ ही साथ आज देखेंगे कि हमारे आज के डेट में Fundamental Duties का रेलेवेंस क्या है। साथ ही साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट केसेस को देखेंगे और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि Fundamental Duties का क्या क्रिटिसिज्म किया जाता है और अगर किया जाता है तो किस बेस पे किया जाता है, उसको भी पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए तुरंत इस वीडियो लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, डिकोड करते हैं हम Fundamental Duties के हमारे इस टॉपिक को। तो सबसे पहले किसी भी टॉपिक को शुरू कर लेने से पहले या तो उसका मतलब समझ लेना चाहिए और या तो उसका बैकग्राउंड। Fundamental Duties नाम से ही क्लियर है कि वो कुछ ड्यूटीज हैं जो सिटीजन्स ऑफ इंडिया पे इंपोज कर रहा है। तो हम शुरुआत करेंगे कहां से, बैकग्राउंड से। बैकग्राउंड की शुरुआत करने से पहले अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आपने पढ़ा होगा या आपने टेक्स्ट बुक्स को पलटा होगा तो आपको ये बात जरूर पता होगी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, और उसमें बहुत सारी चीजें अलग-अलग कंट्री से इंस्पायर करी गई हैं। जैसे कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने कुछ चीजें इंस्पायर हुई हुआ है और हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया है। अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने कुछ चीजें अडॉप्ट करी हैं। इसी तरह से जो Fundamental Duties का प्रोविजन है वो हमने कहाँ से इंस्पायर होकर लिया है, जो फंडामेंटल ड्यूटी का जो प्रोविजन है वो इंस्पायर हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ रशिया से, जो कि तब क्या था, Soviet Union. यानी कि जो अगर आपसे सिर्फ ये सवाल पूछा जाए या अगर आपको खुद भी समझना हो तो फंडामेंटल ड्यूटी हम पढ़ तो रहे हैं, लेकिन हमने इससे इंस्पिरेशन ली है। कौन से देश से? रशिया से इसकी इंस्पिरेशन ली है। इसका मतलब ये नहीं है कि हमने रशिया के fundamental duties को एज इट इज अपने यहाँ पे अडॉप्ट कर लिया, नहीं, बस हमने वहां से इंस्पायर होकर हमें लगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी फंडामेंटल ड्यूटी नाम का प्रोविजन होना चाहिए। ठीक है सर, और क्या है हमारे पास जानने लायक बात? और एक जानने लायक बात यह है कि जब ओरिजिनली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इनैक्ट हुआ था तब फंडामेंटल ड्यूटी नाम का कोई भी प्रोविजन या ऐसा कोई भी एक्ट आर्टिकल हमारे यहाँ पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एग्जिस्ट नहीं करता था। इसका मतलब यह है कि लेटर ऑन हमें इसकी रिक्वायरमेंट फील हुई और हमने बाय अमेंडमेंट जो fundamental duties का प्रोविजन है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया। जैसा कि हम देख सकते हैं इनकॉर्पोरेटेड इन पार्ट फोर ए, यानी कि fundamental duties जो है वो part four A of the constitution में दिया हुआ है। ये ए लग गया, इसका मतलब ये है कि ये वाला पार्ट ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, बाय अमेंडमेंट ऐड हुआ है। ठीक है सर, तो ये भी देख लेते हैं कि कौन से अमेंडमेंट से ऐड हुआ है। तो ये फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि आया था 1976 में, उसके थ्रू हमने fundamental duties को ऐड किया अपने कॉन्स्टिट्यूशन में। अब यहां से एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है कि सर फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में क्या सिर्फ fundamental duties ही ऐड हुआ था? नहीं, हम एक स्पेसिफिक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बात करेंगे फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की। इससे पहले वीडियो लेक्चर्स में भी मैंने fundamental duties के अलावा कौन-कौन सी चीजें फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में ऐड हुई है उनके बारे में बात किया है। तो अगर आपने उस वीडियो को ध्यान से देखा तो, और अगर नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। और आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में और कौन-कौन सी चीजें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड की गई थी। ठीक है सर, तो पार्ट फोर ए में fundamental duties दिया हुआ है जो कि फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से ऐड हुआ था। और ये ऐड कैसे हुआ था? किसी कमेटी के रिकमेंडेशन से हुआ था, और वो कमेटी थी कौन सी? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे, इसमें भी कुछ क्रिटिसिज्म है, इसमें भी कुछ क्रिटिक्स हैं, तो हम उसको भी देखेंगे। लेकिन अभी की अंडरस्टैंडिंग के लिए part four A of the constitution में दिया हुआ है fundamental duties जो कि ऐड हुआ था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, और वो किसने रिकमेंड किया था? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने उसका रिकमेंडेशन दिया था। ठीक है सर, जब हमारा fundamental duties ऐड हुआ था, यानी कि एक अमेंडमेंट हुआ फोर्टी सेकेंड जिसमें हमारा फंडामेंटल ड्यूटी ऐड हुआ, और उस समय कितनी fundamental duties ऐड हुई? टेन fundamental duties हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड करी गई। उसके बाद 2002 में एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बेस पे 11th फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी गई। अब मैं यहीं से आपसे सवाल पूछना चाहूंगा सभी लॉ स्टूडेंट से, वो बच्चे जो लॉ के स्टूडेंट हैं वो मुझे इस वक्त क्या ये बता सकते हैं कि वो कौन सी फंडामेंटल ड्यूटी थी, वो इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी कौन सी है? हम आगे देखेंगे, लेकिन अगर आप यहां से क्रैक डाउन कर पा रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है, आपकी नॉलेज इतनी एनहांस्ड होनी चाहिए। तो 2002 में आया एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसने इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी ऐड कर दी, और फंडामेंटल ड्यूटी का लास्ट अमेंडमेंट था। इसका मतलब इस वक्त जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में 11 fundamental duties एग्जिस्ट करती हैं, जिनको हम आगे देखेंगे। ठीक है सर, तो ये थी बैकग्राउंड की बात।
अब मस्ट नो चीजें देख लेते हैं, कोई चीजें जो आपको जरूर पता होनी चाहिए। पार्ट फोर ए में दिया हुआ है Fundamental Duties, लेकिन उसका आर्टिकल कौन सा है? Article 51A, यानी कि पार्ट फोर ए में दिया गया Article 51-A और ये इस पार्ट का इकलौता आर्टिकल है और इसी 51A के अंडर में दिया गया है सारे के सारे कौन से Fundamental Duties. और एक बात और ध्यान रखनी है, जैसे हमने पढ़ा पार्ट फोर ए ऐड हुआ था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि पार्ट, सॉरी आर्टिकल 15A कौन से अमेंडमेंट से ऐड हुआ था, तो उसका भी आंसर होगा फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ठीक है सर, और क्या है? और हम देखते हैं fundamental duties are non justiciable in nature. इस नॉन जस्टिशिएबल शब्द का मतलब क्या है, या आप में से कोई अगर समझता है तो मुझे नीचे बता सकता है कमेंट सेक्शन में। नॉन जस्टिशिएबल का मतलब यह है कि ये fundamental rights की तरह, आ, लीगली बाइंडिंग नहीं है और इसको ये जुडिशियल रिव्यू के परव्यू के अंडर में नहीं आएगा। इसको, इसके इस पर्टिकुलर, आ, टर्म के ऊपर एक अलग वीडियो हम बनाएंगे जिसमें हम एक्सप्लेन करेंगे इन ब्रीफ कि ये नॉन जस्टिशिएबल का मतलब क्या है और इसके एम्बिट में क्या-क्या आ सकता है। आगे बढ़ते हैं, तो अगर आप हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की बेयर एक्ट को खोलेंगे तो आपको Fundamental Duties कुछ इस तरीके से मिलेंगी, लेकिन यहाँ पे अगर आप काउंट करेंगे ये ए यहाँ से शुरू हुआ है और जे तक गया है, केवल 10 हैं, 11 है टोटल। तो ये जब ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुई थी ये उसका एक पिक्चर है। आगे हम देखेंगे कि 11 कौन सी है। आगे बढ़ते हैं सर वीडियो में। अब हम यहाँ पे देखेंगे Fundamental Duties एक एक करके कि कौन कौन सी है। तो अगर आप 51A को देखेंगे तो उसके अंडर में 11 Fundamental Duties दी गई हैं। पहली कौन सी है, पढ़ना शुरू करते हैं। पहली बात कर रही है to abide the to abide by the constitution and respect its ideals and institutions, the national flag and the national anthem. यानी कि ये बात कर रहा है कि हमें जो हमारे नेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, फ्लैग है और नेशनल एंथम है, इसकी हमें रिस्पेक्ट करनी है और उनको अबाइड करना है। इसके बाद सेकंड किस बारे में बात कर रहा है, to cherish and follow the noble ideas that inspired the national struggle of the freedom. यानी कि ये बात कर रहा है उन नोबल आइडियाज़ की, उन ग्रेट आइडियाज़ की जिसने हमारे नेशनल स्ट्रगल और नेशनल फ्रीडम को हासिल करने में मदद करी। यानी कि वो बेसिकली हमारे फ्रीडम मूवमेंट को रिस्पेक्ट करने की बात कर रहा है कि हर एक सिटीजन को उस मूवमेंट की, उस स्ट्रगल की रिस्पेक्ट करनी है और उसके नोबल आइडियाज़ की रिस्पेक्ट करनी है। थर्ड बात कर रहा है to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. इसके बारे में बात अगर आप देखा जाए तो ये कुछ आपके सुने सुने से शब्द लगेंगे अगर आप प्रियम्बल को रेफर करेंगे, जिसका वीडियो हमने इससे पहले बनाया था, तो उसमें आपको बात करी गई है सोवरेनिटी, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी की, तो ये उसी की बात कर रहा है कि हमें उसको अपहोल्ड करना है, इस प्रिंसिपल को, इस वैल्यू को। ठीक है सर, उसके साथ ही साथ और क्या बात कर रहा है, फोर्थ पॉइंट बात कर रहा है to defend the country and render national service when whenever called upon to do so. ये बात कर रहा है कि हमें अपने देश को डिफेंड करना है और जब कभी भी देश को हमारी जरूरत पड़े तो हर एक सिटीजन का ये ड्यूटी बनता है कि वो देश के लिए खड़ा हो और वो आगे जाए और हमारे देश की मदद करे। उसके अलावा अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या ये सिर्फ आर्मी के बेस पे बात कर रहा है कि कभी बॉर्डर पे लड़ाई हो गई तो देश के सिटीजन्स को बुलाया जा सकता है? नहीं, ये बात कर रहा है किसी भी नेशनल क्राइसिस की या किसी भी ऐसी सिचुएशन में जब सिटीजन्स ऑफ इंडिया की जरूरत पड़े, जैसे कि कोविड पैंडेमिक, ऑल्दो वो एक ऐसी डिजीज थी जो बहुत तेजी से फैल रही थी, इसलिए उसमें ऐसा यूज नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर ऐसा कोई समय आ जाए जब इस समय पूरा एक कंट्री लॉकडाउन में चला जाए, जो कम्युनिकेबल डिजीज को अगर डील ना कर रहा हो, तो शायद ऐसी जरूरत पड़ जाए कि हर एक इंसान से कहा जाए कि आप अपने लेवल से जितनी हो सके अपने लोगों की, अपने कम्युनिटी के और अपने आस पड़ोसियों की मदद कीजिए ताकि हमारा देश इससे जल्दी रिकवर कर पाए। ऐसी किसी भी सिचुएशन में ये फर्ज बनता है, ये ड्यूटी बनती है हर एक इंडियन सिटीजन की कि वो जाए और इस ड्यूटी को सर्व करे। ठीक है सर, अब फिफ्थ क्या कह रहा है? ये कह रहा है to promote harmony and the spirit of common brotherhood amongst all the people of India, transcending religious, linguistic and regional और sectional diversities and to renounce practice derogatory to the dignity of women. यानी कि उन प्रैक्टिसेस को हमें खत्म करना है जो डिग्निटी ऑफ वुमेन को के लिए डेरोगेटरी है। उसके साथ ही साथ इसने बात किया है कॉमन ब्रदरहुड की, यानी कि हमारे देश में कॉमन ब्रदरहुड जो कि भाईचारा की बात करता है, उस बारे में ये पर्टिकुलर फंडामेंटल ड्यूटी बात कर रही है। इसके अलावा और क्या देखेंगे हम, सिक्स बात कर रहा है to value and preserve the rich heritage of the country's composite culture, यानी कि हमारी कंट्री का जो कल्चर है उसकी हमें इज्जत करनी है, हमें उसका रिस्पेक्ट करना है, क्योंकि हम जानते हैं कि इतने विविड कल्चर की कंट्री शायद ही कोई पूरी दुनिया में कोई और हो। उसके अलावा सेवेंथ बात कर रहा है to protect and improve the natural environment including forest, lake, rivers and wild life and to have compassion for living creatures, यानी कि जो बाकी के जीव जंतु है, हमारी ह्यूमन रेस से अलग की जो ब्रीड है, हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी है, साथ ही साथ जो हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट है उसकी रिस्पेक्ट करनी है। ये एक हमारे ऊपर एक ड्यूटी बनती है। अगर इस पर्टिकुलर फंडामेंटल ड्यूटी की मैं बात करूं तो इसको पढ़ते ही आपको याद आ जाना चाहिए एमसी मेहता सर का नाम, जिनके मल्टीपल केसेस हैं केवल राइट टू एनवायरनमेंट पे या राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट पे। कुछ केसेस के नाम अगर आपको पता हो तो आप हमें नीचे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। इसके अलावा नेक्स्ट पे जाते हैं तो develop scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform, ये अपने आप में समझने की बात है। फिर उसके बाद अगले को पढ़ते हैं to safeguard public property and to abhor violence, यानी कि वॉयलेंस को अवॉइड करना है और पब्लिक प्रॉपर्टी को सेफ गार्ड करना है। ये हम जाके जो किलों में जाके नाम लिख देते हैं और उसके साथ ही साथ कई मूवीज़ में दिखाता है कि आप कहीं भी जाके आ, आ, आप आ, स्क्रैच करते हैं, काव करते हैं अपना नाम और किसी का भी नाम लिख देते हैं, तो ये अच्छी चीज़ें नहीं है। ये पर्टिकुलर ड्यूटी आप ही के बारे में कह रही है, आप लोग जो देख रहे हैं कि अगर आप तो खुद करिए मत, मुझे भरोसा है कि हमारे व्यूअर्स ऐसा नहीं करते होंगे, लेकिन अगर कोई और भी कर रहा है तो उसको रोकिए, और अगर वो पूछता है कि मुझे क्यों रोक रहे हो तो उसको उस ड्यूटी का याद दिलाइए कि भाई साहब ये हमारे 51A के अंडर में एक आई नाम का शब्द है, उसको आप पूरा पढ़िए और उसमें कुछ लिखा हुआ है और उसको देखिए आप, ठीक है। अगले को बढ़ते हैं, to strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity so that the nation constantly rises to higher levels and endeavours of achievement, यानी कि मैं, आप, हम सब, हम लोगों को ऐसा काम करना है ताकि हमारा नेशन एक अलग हाइट को टच करे सक्सेस की, और ये पर्टिकुलर फंडामेंटल ड्यूटी इसी बारे में बात करती है। तो आप तो मेहनत कर ही रहे हैं, हम भी मेहनत कर रहे हैं, अगर हम ऐसे ही करते रहेंगे तो हमारा देश वर्ल्ड की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी और सबसे सक्सेसफुल डेमोक्रेसी बन जाएगा, जो अभी भी ऑन द वे है और ऑलमोस्ट बन चुका है। और साथ ही साथ जिसकी मैंने आपको बात करी थी 11th फंडामेंटल ड्यूटी, आखिरी फंडामेंटल ड्यूटी जो कि ऐड हुई थी कौन से ईयर में, 2002 में 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। ये बात कर रहा है to provide opportunities for education to his children of ward between the age of 6 and 14 years added by the 86th Constitutional Amendment Act 2002। यानी कि ये बात कर रहा है फ्री एजुकेशन की जो कि दिया जाएगा कौन से ईयर से कौन से ईयर तक के बच्चों को, फ्रॉम एज 6 टू 14 ईयर्स, यानी 6 से 14 साल के बच्चों को।
फ्री एजुकेशन के बारे में बात करी जा रही है, कंपलसरी एजुकेशन के बारे में बात करी जा रही है इस फंडामेंटल ड्यूटी की। तो आप में से जितने भी लोगों ने सही गेस किया था, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको ये नॉलेज अच्छी है। और जिनको भी नहीं पता था इसको याद रखिएगा, ये one of the most important fundamental duty है और आप समझ भी सकते हैं कि इसको इतना लेटर ऑन स्टेज में ऐड किया गया, इसका मतलब इसकी नेसेसिटी फील करी गई होगी। तो हमने यहाँ पढ़ा है ग्यारह Fundamental Duties के बारे में। अब आगे देखते हैं इसके बारे में हमें और क्या पढ़ना है। अब हमने जैसे पढ़ा कि हम फंडामेंटल ड्यूटी को पढ़ रहे थे, तो ड्यूटीज दो टाइप की हो सकती हैं, एक हो सकती है मोरल ड्यूटी और एक हो सकती है सिविक ड्यूटी। अब सर इन दोनों में क्या फर्क है? मोरल ड्यूटी जो हमारी खुद की ड्यूटी बनती है, यानी कि जैसे हम पढ़ते हैं मोरल एजुकेशन हमें पढ़ाई जा, पढ़ाया जाता है स्कूल में कि आपको दूसरों की मदद करनी चाहिए, आपको खाना शेयर करना चाहिए, इस टाइप की ड्यूटी के बारे में बात करता हूँ। और इसके बारे में कोई प्रोविजन था कि अगर आप गेस कर पा रहे हैं, जैसे कि noble ideas of freedom struggle, ये आपकी मोरल ड्यूटी बनती है, ये आपके अंदर से आना चाहिए कि हाँ हम, हमें जिन्होंने फ्रीडम दिलाया, जिस, जिन आइडियाज़ ने, जिस स्ट्रगल ने हमें फ्रीडम दिलाया, हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। और साथ ही साथ सिविक ड्यूटी वो है जो एज अ लीगली आपके ऊपर बाइंडिंग है, जो आपको इम्पोज करी जा रही है, जो आपको लॉफुल तरीके से आप उस, आ, आपके ऊपर इम्पोज है और आप उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते। जैसे कि आपको नेशनल फ्लैग को रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, आपको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप उसको फॉलो नहीं करेंगे, उसका रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, तो आपके अगेंस्ट क्रिमिनल चार्जेस लग सकते हैं। ये पर्टिकुलर फर्क है सिविक और मोरल ड्यूटी के बारे में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, कुछ केसेस को देख लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था राइट टू एनवायरनमेंट के बारे में एमसी मेहता सर के बहुत सारे केसेस हैं, अगर आप उनको डील करना चाहें तो। कई बार हम एग्जाम्स में जब लिखते हैं तो हम लिख देते हैं MC Mehta versus Union of India, बस उसमें कोई एक ईयर डाल दिया रैंडमली जो दिमाग में आ रहा है, अगर कुछ क्रैकडाउन हुआ तो, और मोस्टली वो सही हो जाता है क्योंकि एमसी मेहता सर के इतने सारे केसेस हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार इस वीडियो को खत्म होने के बाद गूगल पे जाइए और सर्च करिए the cases of MC Mehta for right to environment, आपको बहुत सारे केसेस मिल जाएंगे। जैसे ताजमहल का केस एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये केस भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये है MC Mehta versus Kamalnath, ईयर 2000 का केस है। ये नाम भी आपको थोड़ा सुना और जाना पहचाना लग रहा होगा। तो इसमें क्या हुआ, जैसा कि मैंने आपको बताया था, जो पिटिशनर थे, हम शॉर्ट में समझेंगे, केस के ब्रीफ में जाने की जरूरत नहीं है, इस पर्टिकुलर से हमारा क्या रेलेवेंस है। उन्होंने राइट टू एनवायरनमेंट को लेके, एक इकोलॉजिकल एक कंस्ट्रक्शन को लेके, एक पर्टिकुलर हैपनिंग को लेके उन्होंने बोला कि ये इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है उस पर्टिकुलर एरिया में। तो उन्होंने राइट टू लाइफ के अंडर में तो चैलेंज किया ही किया, जो हमने पढ़ा था राइट टू लाइफ, अगर आप याद करें article 21 talks about right to life and personal liberty, तो ये राइट टू लाइफ के अंडर में चैलेंज किया ही किया, साथ ही साथ उन्होंने क्या बोला, it violated the fundamental duty also. Fundamental duty कौन सी, आर्टिकल 51A जी। फटाफट जाते हैं उसको देखते हैं क्या है। To protect and improve the natural environment including forest, lake, rivers and wildlife, and to have compassion for other living creatures. यानी कि 51A जी के अंडर में भी उन्होंने बोला कि सर ये मेरा जो राइट टू लाइफ है वो तो वायलेट हो ही रहा है, साथ ही साथ जो फंडामेंटल ड्यूटी है वो भी इंपोज होती है सामने वाले पर्सन के ऊपर कि उन्होंने अपनी फंडामेंटल ड्यूटी को अबाइड नहीं किया। और ये केस में कोर्ट ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि राइट टू लाइफ तो हो ही रहा है वायलेट, साथ ही साथ आर्टिकल 51A जी भी इसके ऊपर इम्पोज किया जाएगा। ठीक है सर, उसके बाद आता है अगला क्लिक, अगला case Shri Ranganath Mishra versus Union of India 2003 का केस। ये था 2000 का, ये 2003 का केस। इसमें क्या बोला गया? इसमें बोला गया fundamental duty should not only be enforced by legal sanctions but also by social sanctions. अब ये सोशल सैंक्शन और लीगल सैंक्शन में क्या फर्क है? लीगल सैंक्शन हमें पता है पनिशमेंट दी जाती है, उसमें आपके ऊपर चार्जेस लगाए जाते हैं, उसके साथ ही साथ आपके ऊपर पेनाल्टी हो सकती है। सोशल सैंक्शन थोड़े अलग होते हैं जो हमारे सोशली हमारे ऊपर सैंक्शन लगाए जाए, जैसे कि बॉयकॉट किया जाता है लोगों को, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसके ऊपर भी वीडियो हो सकता है, लेकिन हम यहाँ से समझने की केवल ये कोशिश करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला कि फंडामेंटल जो ड्यूटी है उसके ऊपर केवल लीगल नहीं सोशल सैंक्शंस भी लगने चाहिए। उसके बाद आता है तीसरा case, AIIMS students union versus AIIMS 2001। अब यहाँ एम्स एम्स आ गया, लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ये एम्स की स्टूडेंट यूनियन थी जिन्होंने केस किया था किसके अगेंस्ट? एम्स के अगेंस्ट। इट इज लाइक अगर आप आईआईटी के स्टूडेंट यूनियन को बिलोंग करते हैं, वहाँ होती है कि नहीं मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन अगर आईआईटी का स्टूडेंट यूनियन तो IIT student union versus IIT, ये कुछ वैसा ही है। ठीक है, तो it was held by the Supreme Court that fundamental duties are equally important as fundamental rights, यानी कि यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस में सुप्रीम कोर्ट ने माना इस बात को कि जो fundamental duties है वो उतनी ही इंपॉर्टेंट है और इक्वली इंपॉर्टेंट है किसके जितनी, fundamental rights के जितनी। ठीक है सर, तो हमने तीन केसेस को देखा। अब हम पढ़ते हैं आखिरी टॉपिक क्रिटिसिज्म के बारे में। क्रिटिसिज्म से पहले अगर इंपॉर्टेंस की बात करें तो भाई जाहिर सी बात है हर एक सिटीजन को अवेयर बनाता है, इसके साथ ही साथ आपके अंदर कॉमन ब्रदरहुड की फीलिंग को जगाता है, साथ ही साथ गलत अगर हो रहा है कोई सोसाइटी में तो उसके अगेंस्ट आपको अवेयर करता है। ऐसी बहुत सारी इंपॉर्टेंस है, अगर आपके दिमाग में भी कुछ है तो आप हमें नीचे बता सकते हैं। क्रिटिसिज्म को देख लेते हैं। अब कुछ ऐसी भी ड्यूटीज़ हैं जो ऐसा माना जाता है कि ओरिजिनली होनी चाहिए थी या थ्रू अमेंडमेंट ही ऐड हो जाती, होनी चाहिए थी। वो कौन कौन सी ड्यूटीज़ है? जैसे राइट कास्टिंग वोट्स की ड्यूटी, पेइंग टैक्सेस की ड्यूटी, फैमिली प्लानिंग की ड्यूटी। जैसे ये एक बड़ा बर्निंग टॉपिक है फैमिली प्लानिंग का, जो नंबर टू हैव चिल्ड्रन जो है वो क्या रिस्ट्रिक्ट करके दो कर दिया जाए। कई स्टेट्स में ऐसा स्पेकुलेट भी किया जा रहा है कि ये ऐसा दो करने की कोशिश करी जा रही है या प्लान किया जा रहा है, तो ये एक बर्निंग टॉपिक है। साथ ही साथ पेइंग टैक्सेस और कास्टिंग वोट भी हम जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है या जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अवेयरनेस कैंपेन चलाती है कि ये ज़रूरी है। अगर ये इतना ही इंपॉर्टेंट है तो लोग कहते हैं, ऐसा माना जाता है, तो उसको फंडामेंटल ड्यूटी में ऐड क्यों नहीं किया जाता। उसके साथ ही साथ आ, ऐसा ये भी स्पेकुलेटेड है कि जो fundamental duty to pay taxes है वो ओरिजिनली स्वर्ण सिंह कमेटी ने रिकमेंड किया था, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको नहीं माना और fundamental duties में ऐड नहीं किया। तो पे टैक्सेस की जो फंडामेंटल ड्यूटी है वो ऐड नहीं करी गई। उसके साथ ही साथ ऐसा भी कहा जाता है कि वो पार्ट थ्री में होना चाहिए था फंडामेंटल ड्यूटी, उसको अलग से वो नहीं बनाना चाहिए था, उसके लिए पार्ट फोर ए जिसमें उसमें फंडामेंटल ड्यूटी के बारे में बात करी गई करी गई, इसको fundamental rights के अंदर ही यानी कि पार्ट थ्री के अंदर ही एक अमेंडमेंट से ऐड करना चाहिए था। साथ ही साथ ये भी बोला गया कि स्वर्ण सिंह कमेटी ने और भी कुछ कुछ रिकमेंडेशन दिए गए थे जो कि नहीं माने गए और इसीलिए ये चीज़ें गलत हो गई। इसमें क्या लिखा हुआ है, Swaran Singh committee recommended more than ten fundamental duties, यानी कि ये fundamental duties जो थी वो दस तो थी, उसके साथ ही साथ और भी ड्यूटीज थी जो कि अडाप्ट नहीं करी गई। जैसे कि एक ड्यूटी तो ये थी जो मुझे नहीं लगता कि शायद इसको डालना सही होता कि citizens to be penalised and punished by the parliament for any non compliance with or refusal to observe any of the duties, यानी कि अगर आप इनमें से कोई भी ड्यूटी को ऑब्जर्व करते हैं या उसको ऑब्जर्व करने से मना करते हैं तो आपके ऊपर सैंक्शंस या पेनाल्टी लगाई जा सकती है, आपको पीनलाइज किया जा सकता है और साथ ही साथ आपको पनिश भी किया जा सकता है। उसके बाद उन्होंने क्या बोला कि जो पनिशमेंट और पेनाल्टीज हैं जो डिसाइड करी गई हैं पार्लियामेंट के द्वारा किस केसेस में जहां पे फंडामेंटल राइट का इन्फ्रिंजमेंट हुआ है तो उनको क्वेश्चन नहीं किया जा सकता। और साथ ही साथ जो तीसरी जिसकी बात हमने ऊपर करी, ड्यूटी टू पे टैक्सेस, इसकी बात भी स्वर्ण सिंह कमेटी ने करी थी जो कि ऐड नहीं किए गए। तो ये कुछ क्रिटिसिज्म थे, बट आई थिंक ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें अपना क्या ओपिनियन बनाते हैं। हमें अपनी जो अंडरस्टैंडिंग थी फंडामेंटल ड्यूटी की वो हमने बना ली, हमें पता चल गया कि सर जो फंडामेंटल ड्यूटी है वो कहाँ दिया हुआ है, वो दिया हुआ है part four A of the constitution में। जल्दी से देख लेते हैं, वो दिया हुआ है part four A of the constitution में, ऐड हुआ फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से और स्वर्ण सिंह कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था। उसके साथ ही साथ 2002 में एक 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से उसके अंदर 11 फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी गई और अब हमारे पास है टोटल 11 जिनके बारे में आपने पढ़ लिया है। आई होप आपके लिए वीडियो लेक्चर हेल्पफुल रहा हो। अगर आपके लिए वीडियो लेक्चर हेल्पफुल रहा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप किसी और कॉम्प्लेक्स लीगल टॉपिक को सिंप्लीफाइड फॉर्म में समझना चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम आपके लिए ऐसा वीडियो लेक्चर लेके आ जाएंगे। तो आई होप ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। Thank you very much. मिलते हैं बहुत जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।